तो चलिए देखते हैं इसको मैं बनाते कैसे हैं इसको लगा के भी दिखाऊंगी कैसे ये बना है बहुत ही सस्ता दस रुपे में बनाया है मैंने ये जेल आइलाइनर और ये वाटरपूफ हाई सूरसपाइटस कैसे हैं आप सब गाईस सब मस चल रहा होगा ना मस्ती रहना चाहिए और मेरे होमेड मेकप की जो लहर है उसमें एक और प्रोड़क्ट में आज लेकर रहा हूँ मुझे बहुत अच्छे लगते हैं, आपको मेरे homemade makeup products बहुत अच्छे लगते हैं, आप बनाते हैं, उसे share करते हैं, और कहीं तो मुझे बहुत चलते हैं, क्योंकि कई बार मुझे messages आते हैं, बहुत सारी girls की, कि भई, लीदी हमें makeup खरीदने allowed नहीं है, तो मुझे समझाते हैं, आप लोगों के बनाते हैं, बहुत खुछ होते हैं, उनकी खुछी देख करना, जो खुछी मुझे दिल को मिलती है, मैं बया नहीं कर सकते हैं, वो खुछी दुनिया की सब-से बड़ी खुछी है, मतलब मेरे channel का, जो में मकसद है, वो फुल्फिल होतावा दिखाई देता ह जब आप लोगों के चहरे पर मुस्कुराहत आती है, इसी मुस्कुराहत को बढ़ाने के लिए, आज मैं एक वीडियो लेकर आई हूँ, और वो है मेरा homemade gel eyeliner, this is my gel eyeliner, जैल आईलाइनर है मेरा ये, अच्छी से डिपी है, और ये container भी कैसे बनाया है, वो भी मैं बताऊंगे आ आप है, उसको भी आप यूज कर सकते हैं, इसमें मैंने ये gel eyeliner बनाया है, बहुत ही बढ़िया है ये gel eyeliner, तो चलिए देखते हैं, इसको मैं हम बनाते कैसे है, इसको लगा के भी दिखाऊंगी, कैसे ये बना है, बहुत ही सस्ता, 10 रुपे में बनाया है, मैंने ये gel eyeliner और ये waterproof So guys, ये gel eyeliner को बनाना बहुत ही simple है, इसके लिए हमें crayons चाहिए, ये crayons का 10 रुपे का पाकेट आता है, तो ये मैंने लिया है, और हमें next चाहिए vaseline, ये बहुत ही must आपका जो gel eyeliner बनेगा, तो मैंने एक spoon लिए, steel की spoon लिए, क्योंकि मैं इसको melt करूंगी, आप चाहें तो microwave में कर सकते हैं, तो vaseline लेनी है, और ये वाला हमारा जो color है, black color इसमें से वो लेना है, और इसको हमें melt करना है, मैं candle के उपर इसको melt करी हूँ, बहुत ही मज़ेदार तरह से melt हो जाता है, तो इसको हमें लेना है, और आप देखो melt के बाद कितना प्यारा color इसका है, amazing it is, तो इसक कर लीजिए, और इसको हम निकालेंगे, एक container में सिर्फ दो ingredients से 10 रुपए के अंदर, 10 रुपए भी नहीं लगए है, बतला उससे भी कम में बन गया है, आपका gel eyeliner बन जाता है, और इसको मैं आपको लगा के दिखाते हूँ, तो guys मैं इसको अपने eyes में लगा के आपको दिख तो compact powder से आप उसे set कर सकते हैं, थोड़ा सा eyes को मैं set इसले कर रही हूँ, यसे तो मैंने eye makeup कर दिया है, लेकिन मेरे थोड़ा सा sweat आ गया है, तो इसले मैं कर रही हूँ, इसको set, चलिए लगाते हैं अपना eyeliner, यह एक brush है, मेरा पुराना gel eyeliner का है, उससे लगा रही हूँ, नही तो painting brush भी आते हैं, आप उससे भी लगा सकते हैं, जो की, नहीं तो painting brushes भी आते हैं, उससे भी आप लगा सकते हैं, जो आपको ठीक लगे, see the pigment, कितना अच्छा यह लग रहा है, बहुत ही amazing बना है guys, तो इसको जड़ा दूसरी eye पे भी लगा दे, guys, जब भी आप यह homemade मेरा eyeliner लगा है, make sure कि आप उससे compact से पहले set करें, ताकि वो glide होना बहुत असान हो जाता है, so guys, मैंने पनी दोना eyes में इसको लगा लिया है, और यह बहुत ही pigmented आप देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा लग रहा है, so this is my homemade gel eyeliner, और आप इसको लगा सकते हैं, यह अच्छे से stay करेगा आपके eyes में, बहुत ही अच्छा लग रहा है, तो pigment इतना अच्छा और natural है, बहुत ही अच्छा है, amazing है, natural है, बहुत ताईफ है होगी, अब फटफट से बनाओ, और मुझे Instagram पर tag करना guys, मेरा handle सुरस्वीट है, मैं आपकी जो story है, उसको अपने Instagram पर share करूँगी, so, ऐसे मस्त रहना, so, ऐसी homemade makeup products बनाते रहो, ऐसी homemade makeup products को मैं बनाऊंगी, your full makeup भी मैं आने वाले समय में अपने चानल पर करूँगी, so, मेरे चानल पर जड़े रहें, बने रहें मेरे साथ, तब तक यारो मुस्कुराते रहो, चिल रहो, मस रहो, हम से जुड़े रहो, take care, bye-bye.